हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं दो कंपनीज के बारे में, दो शेयर्स के बारे में, और इनमें कॉमन चीज़ यह है कि ये दोनों एक ही ग्रुप से बिलोंग करते हैं, द TATA ग्रुप। यस दोस्तों, TATA ग्रुप से जुड़े हुई दो कंपनियां देखने को मिल रही है जिनके क्वार्टर फोर के रिजल्ट हमारे सामने आते हुए देखने को मिल चुके हैं एंड रिजल्ट बाजार क्लोज हो जाने के बाद आए हैं। तो डेफिनेटली हम यहाँ पे कह सकते हैं कल के दिन इनके नंबर्स के प्रति क्या रिएक्शन रह सकता है, ये देखना एक काफ़ी इंटरेस्टिंग पार्ट ज़रूर रहेगा। फिलहाल जैसे कि मैंने नंबर्स को थोड़ा सा ओवरव्यू यहाँ पे कर दिया है। नंबर्स की अगर हम लोग बात करें इतने इंप्रेसिव नज़र नहीं आ रहे। देखिए ये मैं पहले शुरुआत में आप लोगों को क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि कुछ चीज़ें हम लोग को समझ में आनी चाहिए। काफ़ी सारे लोग कुछ कमेंट्स यहाँ पे लिखते हैं जो कि बिल्कुल गलत नहीं है, बट उनको ये चीज़ें समझ में आनी चाहिए। मतलब देखिए कमेंट में क्या रहता है कि वो कहते हैं अरे सर आप कुछ कंपनी के नंबर मतलब ख़राब आते तो भी आप कहते हो कि ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं करके, और कुछ कंपनी के नंबर अच्छे भी आते फिर भी कहते हो कि थोड़ा संभाल कर चलना, देख लेना अगला परफॉर्मेंस कैसा होता है करके। मतलब ये भेदभाव क्यों? तो दोस्तों ऐसा कोई भेदभाव नहीं है, मैंने इसके पीछे का रीज़न आपको काफ़ी बार समझाया है। और कौन सा एग्जाम्पल देके समझाए, क्रिकेट का एग्जाम्पल देके। इसको स्किप मत करना, मैं जो बोल रहा हूँ यही यही बहुत सारे लोग जो है सवाल पूछते हैं कमेंट सेक्शन में, यही चीज़ों को स्किप करेंगे, डायरेक्ट वीडियो को आगे करके नाम, नाम देख के आएंगे स्टॉक का, दैट्स इट, एंड वापस वही सवाल पूछेंगे। तो ये दिक्कत हो जाती है, प्रॉपरली स्टडी नहीं करते, पढ़ते नहीं है, पूरा वीडियो को देखते नहीं है। कोई भी नॉलेज की वीडियो अगर आप देख रहे हो पूरा देख लेना उसका, आधा अधूरा चीज़ें देखोगे तो हाफ नॉलेज आप ही को मिलेगी, फिर तकलीफ होगी आपको। सो जैसे मैंने क्रिकेट का एग्जाम्पल दिया था, कौन सा वाला, कि अभी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप रहने वाला, आप सभी लोगों को पता है, हर किसी को पता है। अभी मान लीजिए एक प्लेयर का नाम ले लेते हैं जैसे जसप्रीत बुमराह, कमाल का प्लेयर है, कमाल का बॉलर है, हर किसी को पता है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में उसका सिलेक्शन होने वाला है। बट मान लीजिए आने वाले नेक्स्ट मैच में एकदम बुरी तरीके से उसकी पिटाई की जाती है, एकदम बुरी तरीके से, मतलब चार ओवर में समझ लेना एकदम पचास साठ रन दे दीजिए, मतलब ख़राब परफॉर्मेंस। बट आप मुझे बताइए क्या उनका सिलेक्शन नहीं होगा टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में? होगा। ये मैं आप लोगों को ये क्रिकेट से लिंक करके क्यों बता रहा हूँ, हाँ ये, ये इसीलिए मैं बता रहा हूँ बिकॉज जो प्लेयर है जिसकी हम बात कर रहे हैं भाई, वो एकदम मतलब चैंपियन प्लेयर है, उसका एवरेज परफॉर्मेंस देखा जाता है, एक परफॉर्मेंस नहीं देखा जाता है, ठीक है। तो वैसे मैं हमेशा कहता हूँ कि अरे इन कंपनीज के नंबर्स चलो ख़राब भी आ गए, कोई दिक्कत की बात नहीं, क्यों? क्योंकि उनके एवरेज परफॉर्मेंस अच्छा रहता है, ये आपको समझना पड़ेगा भाई। बड़े बड़े प्लेयर्स, रोहित शर्मा की बात करें, विराट कोहली की बात करें, कितना भी खराब खेले भाई वो वर्ल्ड कप में जाने ही वाले हैं, सबको पता है। हाँ बट अगर कोई नया प्लेयर होगा, एकदम फ्रेश नया प्लेयर, यंगस्टर जो रहता है ना, अनकैप प्लेयर बोला जाता है, उसने अगर इस प्रकार का परफॉर्मेंस दिखाया कि चार ओवर में अगर उसने दे दिया सत्तर अस्सी रन, या फिर एकदम घटिया बैटिंग करना, पहले बॉल पे आउट, दूसरे बॉल पे आउट, ऐसा लगातार चल रहा, तो भाई उसको आईपीएल से भी निकाल देंगे। सो बताने का मकसद क्या है, जो कंपनियां वेल नोन रहती है, जिनका हिस्ट्री काफ़ी अच्छा रहता है परफॉर्मेंस के हिसाब से, उनके रिजल्ट काफ़ी अच्छे हम लोग को देखने को मिल चुके हैं। तो ऐसा नहीं होगा कि रिजल्ट हर वक्त अच्छे आएंगे करके, कभी ख़राब भी आएंगे। तो हमेशा हम लोगों ने एवरेज परफॉर्मेंस को देखना होता है और ये भी चेक करना होता है कि भाई हम कौन से प्लेयर की, कौन से कंपनी की बात कर रहे हैं। और हर किसी के लिए रूल सेम नहीं लागू होगा, इस चीज़ को समझो। कुछ प्लेयर ऐसे होंगे जो सेंचुरी लगाकर भी सिलेक्ट नहीं होंगे टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए, और कुछ प्लेयर जीरो पे आउट होकर भी सिलेक्ट हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि उनका पास्ट ट्रैक रिकॉर्ड वैसा है, उनका एवरेज परफॉर्मेंस अच्छा है। तो ये समझना पड़ेगा हम लोगों को। तो क्या ओवरऑल कंक्लूजन क्या समझ में आया कि यस, आप जिस भी कंपनी के क्वार्टर के नंबर्स आप पढ़ रहे हो, पहले चेक करो भाई कि वो बड़ा प्लेयर है कि छोटा प्लेयर है, रेप्यूटेड प्लेयर है कि एकदम नया नया प्लेयर है, उस हिसाब से कमेंट्री रहती है। फिर अभी इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले दो कंपनी की, और ये दोनों टाटा ग्रुप के दिग्गज कंपनियां हैं, और इनका परफॉर्मेंस कैसा नजर आ रहा है पता है? जैसे मैंने कहा कि ये टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए तो जाएंगे, मतलब है तो अच्छे प्लेयर, बट इस वक्त का जो उनका स्कोर है ना, खराब देखने को मिल रहा है। सो इसका ये कंक्लूजन नहीं होता है कि चलो इनको भी वर्ल्ड कप की टीम से बाहर निकालो, मतलब पोर्टफोलियो में से निकाल दो, अरे खराब हो गए, बर्बाद हो गए, जीरो हो गए, अभी तो हम लोग फंसी गए। नहीं, बिल्कुल नहीं, इनका एवरेज परफॉर्मेंस अच्छा रहता है, बट हाँ ये वाली जो मैच थी, ये वाली मैच में मज़ा नहीं आया। तो ऐसा आप यहाँ पे कह सकते हो। तो इतना लंबा चौड़ा प्रवचन मैंने आपको क्यों दिया भाई? ये सारी चीज़ें ये समझ में आनी चाहिए, बट अनफॉर्चुनेटली यही चीज़ें रिटेल इन्वेस्टर स्किप कर देते हैं, बोरिंग लगती है उनको चीज़ें। तो सीखेंगे कैसे भाई? सिर्फ नंबर को जोड़कर नहीं चीज़ें चलती है। दस का पंद्रह हुआ, बारह हुआ, वो तो भाई थर्ड फोर्थ स्टैंडर्ड का छोटा बच्चा भी देखकर बोल देगा अरे ये तो बारह का दस हो गया। बट आप कौन से नंबर देख रहे हो, किस कंपनी के देख रहे हो, उसका क्या? तो चलिए स्टार्ट करेंगे पहली कंपनी दोस्तों, जिसका नाम है TATA ELXSI। TATA ELXSI के नंबर कैसे रहे? मुझे तो पर्सनली नंबर अच्छे नहीं लगे। जैसे मैंने कहा ना, है तो बड़ा प्लेयर, कोई आप ज़मीन पे आने वाले हो नहीं, कोई आप बर्बाद होने वाले हो नहीं। शॉर्ट टर्म में आपको परेशान कर सकता है, लॉन्ग टर्म में आपको फ़ायदा ही देगा। मतलब ये देखो शॉर्ट टर्म चेक करोगे ना, ऐसा साल भर में भी चलो ठीक है करके, ऐसे छोटा छोटा आप देखोगे ना छः महीना, या फिर अगर आप बीच में ऐसा चेक करोगे, ये देखो यहाँ पे हालत, यहाँ पे हालत, तो ख़राब लगेगा। लॉन्ग रेंज में अगर आप देखोगे तो पाँच साल के रिटर्न सात सौ परसेंट। तो ये मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ, इनका लंबा जो खेल रहता है, सेंचुरी रहती है, डेटा रहता है, काफ़ी अच्छा रहता है। बट कभी-कभी आउट हो जाते हैं भाई जीरो पे, चार रन बनाते, पाँच रन बनाते हैं। तो वैसा ही कुछ सिनेरियो TATA ELXSI के भी इस वक्त लिए परफॉर्मेंस में नजर यहाँ पे आ रहा है। मतलब चलो अभी नंबर के ऊपर ही आ जाते हैं। तो ठीक है, मैंने नंबर ओपन किया। सबसे पहले एक अच्छी न्यूज़ हम लोग को देखने को मिल रही है। अच्छी मतलब क्या है कि कंपनी ने सत्तर रुपये का डिविडेंड दिया है। ठीक है, अच्छी बात है। डिविडेंड के चक्कर में शेयर खरीदना नहीं होता है, जिनके पास ऑलरेडी चलो उनके लिए बेनिफिट वाली बात है। बट अल्टीमेटली डिविडेंड भी क्या होता है, जो कंपनी का शेयर प्राइस रहेगा उसी में से तो तोड़कर दे देते हैं। ठीक है, तो चलो सत्तर रुपये का डिविडेंड। अभी आ जाते हैं कंपनी के नंबर की ओर, वो हम लोग यहाँ पे देख लेंगे। सो कंपनी के नंबर आप देख सकते हो क्या है, मार्च, दिसंबर, मार्च, चलो ठीक है, सीक्वेंस बिल्कुल। सो कंपनी का टोटल इनकम आप देख सकते हो प्योर ऑपरेशन से कितना है, 93,962। तीन महीने पहले था 94,900 के रेंज में, और एक साल पहले सेम क्वार्टर में था 86,360। तो अगर हम लोग ईयरली बात करें तो जंप नज़र आ रही है। क्वार्टरली अगर हम लोग बात करें हल्की सी गिरावट नज़र यहाँ पे आ रही है। चलो ठीक है, नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों, तो इतना कमाने के लिए कितना खर्चा किया है, तो टोटल एक्सपेंसेस आप यहाँ पे देख सकते हो लिखा हुआ है sixty seven thousand, sixty seven thousand, sixty one thousand approximately. तो इनकम से एक्सपेंस हटा देंगे, प्रॉफिट मिलेगा या फिर लॉस। लॉस की गुंजाइश नहीं है, कंपनी प्रॉफिटेबल ही रहती है, थोड़ा सा प्रॉफिट ऊपर नीचे वाला सिनेरियो रहता है। तो एनपीबीटी बिना टैक्स का प्रॉफिट कितना है, छब्बीस हज़ार दो सौ।
तीन महीने पहले था सत्ताईस हज़ार चार सौ, एक साल पहले सेम क्वार्टर में था पच्चीस हज़ार, तो पच्चीस हज़ार का छब्बीस हुआ, अच्छी बात है, बट क्वार्टरली सत्ताईस चार सौ का कितना हो गया, छब्बीस दो सौ हुआ। तो क्वार्टरली परफॉर्मेंस डाउन नजर आ रहा है, ईयरली परफॉर्मेंस ठीक नजर आ रहा है। एंड फाइनल प्रॉफिट सब कुछ टैक्स बिक्स देने के बाद जो प्रॉफिट बचता है, जो कि आपको न्यूज़ चैनल वेबसाइट के ऊपर देखने को मिलेगा, कितना है उन्नीस हज़ार छः सौ नाइन्टी थ्री, जो तीन महीने पहले था बीस हज़ार छः सौ के रेंज में और एक साल पहले था बीस हज़ार के रेंज में, तो बीस हज़ार वाला हो गया साढ़े उन्नीस हज़ार के करीब, ईयरली भी डाउन हो गया एकदम फाइनल प्रॉफिट। और क्वार्टरली तो वैसे भी पहले से ही इनकम के साथ साथ हम यहाँ पे एनपीबीटी को भी जोड़ ले और एनपीएटी को भी जोड़ ले तो वो भी डाउन है। सो फाइनल प्रॉफिट की अगर बात करें, ईयरली भी डाउन है, क्वार्टरली भी डाउन नजर आ रहा है और नेट प्रॉफिट जब डाउन होता है तो आपको पता है वो ईपीएस को भी नीचे लेके आता है। तो ईपीएस देख सकते हैं थर्टी वन पॉइंट सिक्स टू का ईपीएस जो तीन महीने पहले थर्टी थ्री के रेंज में था डाउन हो गया, थर्टी टू पॉइंट थ्री सिक्स का ईपीएस ये भी डाउन हो गया थर्टी वन पॉइंट सिक्स टू। तो कुल मिला के स्टोरी की अगर हम लोग बात करें TATA ELXSI का इस वक्त का, इसीलिए तो मैंने शुरुआत में इतना लंबा चौड़ा प्रवचन दिया, क्यों इस वक्त के जो नंबर्स है पर्सनली इतना मज़ा नहीं है। तो क्या इसका अर्थ ये स्टैंप लगा दे, चलो इसको टीम से ही बाहर निकाल दे भाई, ये तो आईपीएल भी नहीं खेलेगा, इसको तो रणजी से भी बाहर निकाल दे, एकदम ही बर्बाद प्लेयर। नहीं रे भाई, ऐसा नहीं होता है। एवरेज स्कोर इनका अच्छा रहता है, कभी कभार खराब परफॉर्मेंस दे देता है, तो उस वक्त का परफॉर्मेंस मतलब जैसे मैंने कहा कि मज़ा नहीं है। अभी मार्केट को कैसा लगता है वो अलग पार्ट रहता है, बिकॉज मार्केट में बड़े प्लेयर्स होते हैं भाई, बड़े प्लेयर ने किसी ने ठोक दिया भाई पाँच सौ करोड़ बाइंग कर दिया तो सारा नक्शा बदल जाता है। तो ये चीज़ें काफ़ी बार हम लोगों ने यहाँ पे देखी है। बट नंबर्स की अगर मैं बात करूँ दोस्तों तो जेन्युइनली इससे अच्छा ज़रूर TATA ELXSI यहाँ पे कर सकता था। ये मेरा पर्सनल स्टडी हुआ, आपकी स्टडी अलग हो सकती है। तो कल के दिन देख लेते हैं बाजार इसको थम्स अप देता है या फिर डाउन देता है। यूजुअली हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं, अनुमान था कि भाई आज की मैच क्रूशल थी, थोड़ा सा आपने अच्छा परफॉर्मेंस करना चाहिए था, एटलीस्ट हाफ सेंचुरी, भाई आप तो दस रन मार के आउट हो गए। तो वैसा कुछ सिनेरियो देखने को यहाँ पे मिल रहा है। होप क्रिकेट से चलते काफ़ी लोग रिलेट यहाँ पे कर पाते हैं। तो ठीक है दोस्तों, ये थी पहली company TATA ELXSI। Quarterly yearly numbers हम लोग को फिलहाल तो डाउन देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। कल के दिन पता चलेगा कि बाजार को कैसे लगे। बाकी सारा एकदम बेस्ट परफॉर्मेंस रहता है, कंपनी की रिजर्व्स अच्छे हैं, long term borrowing zero, short term borrowing zero, company के पास कैश अच्छा है, क्योंकि ओवरऑल परफॉर्मेंस अच्छा है ना। मार्केट कैप भी लगभग चालीस पचास हज़ार करोड़ का देखने को यहाँ पे मिल जाता है, शेयर होल्डिंग पैटर्न भी बढ़िया है। बट ओवरऑल क्या समझ में आया, हाँ कि इस वक्त इतना परफॉर्मेंस कुछ खास नज़र नहीं आया है। सेकंड कंपनी की बात करेंगे दोस्तों, ये भी वैसा ही है, बड़ा प्लेयर, ये तो निफ्टी फिफ्टी का प्लेयर है, इसका भी पाँच साल का डेटा देखोगे काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस है। बट इस वक्त का परफॉर्मेंस कैसा है, इस वक्त का परफॉर्मेंस भी सेम वैसा ही TATA ELXSI ने दिखाया वैसा ही। कंपनी कौन सी है, TATA CONUSMER PRODUCTS, ठीक है, ये भी एक बढ़िया प्लेयर है, अच्छा वर्ल्ड कप खेलने वाला प्लेयर है। बट इस वक्त की भी परफॉर्मेंस की बात करें तो थोड़ा सा डिसअपॉइंटमेंट वाला ही परफॉर्मेंस नजर यहाँ पे आ रहा है। मतलब सो आप देख सकते हैं TATA CONUSMER के नंबर्स मैंने ओपन किया है, हो फिगर्स करोड़ में रहेंगे बिल्कुल सही। एंड सीक्वेंस आप देख सकते हो मार्च दिसंबर मार्च, टोटल इनकम है three nine six five, last time था थ्री एट, उसके पहले था थ्री सिक्स, तो इनकम तो क्वार्टरली ईयरली ऊपर ही नज़र यहाँ पे आ रहा है। खर्चे की बात करें thirty four, thirty three hundred, thirty three thousand two hundred crore, so income minus expenses तो प्रॉफिट एन पी बी टी मिल जाएगा बिना किसी एडजस्टमेंट वाला, वो कितना है पाँच सौ नौ।
तीन महीने पहले था 513, एक साल पहले था 450। तो ईयरली अच्छा है, क्वार्टरली थोड़ा सा फ्लैटिश डाउन परफॉर्मेंस नजर आया। उसके बाद एक्सेप्शनल आइटम का एडजस्टमेंट है, इसके चलते थोड़ा सा माहौल और ख़राब हो गया। ठीक है, वैसे तो क्वार्टरली डाउन ही था, ईयरली तो अच्छा था, बट एक्सेप्शनल आइटम के चलते और हम लोग को डाउनफॉल देखने को यहाँ पे मिल गया। एंड उसके बाद टैक्स एडजस्टमेंट के बाद जो फाइनली एनपीएटी जो हम लोग को देखने को मिल रहा है, जो कि ईपीएस में भी रिफ्लेक्ट होता है, वो आप देख सकते हैं कंपनी का कितना है 267, जो कि तीन महीने पहले 300 के ऊपर था और एक साल पहले 350 के करीब था, ये लगभग 250 के करीब आ गया। तो सेम परफॉर्मेंस हम लोग को TATA कंज्यूमर में भी देखने को मिल रहा है और इसी चीज़ के चलते एनपीएटी जब डाउन तो ईपीएस भी डाउन, क्योंकि इसी में ही तो उसका कंपोनेंट है 2.28, 3 एंड 2.89। तो 2.89 कितना हो गया 2.28, तीन का ईपीएस कितना हो गया 2.28। वैसे तो एफएमसीजी पहले से ही सेक्टर में काफ़ी हम लोग को स्लो डाउन ही देखने को मिल रहा है, उसमें एटलीस्ट देखा गया तो कंज्यूमर ने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया था, नेस्ले ने अच्छा दिखाया था, बट नंबर वाइज बात करें तो ठीक है, इतना मतलब हम कह सकते हैं कि एकदम बोलते हैं ना धूम धड़ाकेदार, ऐसा कुछ परफॉर्मेंस तो देखने को यहाँ पे नहीं मिला है। तो इसी चीज़ के चलते TATA कंज्यूमर प्रोडक्ट भी आप अपने रडार के ऊपर रख सकते हैं। आप देख सकते हैं कंपनी का नेट प्रॉफिट 22% गिर गया। रेवेन्यू की बात करें तो साढ़े आठ परसेंट ड्रॉप ईयरली देखने को मिला। हाँ, डिविडेंड डिक्लेयर किया भाई, कितना डिक्लेयर किया है तो 7.75, मतलब पौने आठ रुपये के आसपास आप कह सकते हैं डिविडेंड यहाँ पे घोषित किया है। बाकी इनकी भी बैलेंस शीट एकदम तगड़ी, 12,000 करोड़ के reserve, long term borrowing zero, short term borrowing 30-40 ये ठीक है इतने बड़े कंपनी के लिए। कैश एंड कैश इक्विवेलेंट भी 1200 के रेंज में है। मार्केट कैप सवा लाख करोड़ के आसपास अपने ही सेगमेंट में यहाँ पे आप देख सकते हैं बेवरेजेस में नंबर 1 है। एंड TATA ग्रुप की कंपनी तो शेयर होल्डिंग पैटर्न का चिंता करने की जरूरत नहीं है। सो ओवरऑल कंक्लूजन क्या निकल कर आया कि TATA ELXSI की बात करें या फिर TATA कंज्यूमर की अगर हम लोग बात करें, ठीक है, कंपनी तो है तो धाकड़, लॉन्ग टर्म में तो बेनिफिट ही देते हैं, बट ये जो शॉर्ट टर्म, शॉर्ट टर्म मतलब इस वक्त का परफॉर्मेंस की बात करें तो इतना कुछ खास नहीं, जल्दी आउट हो गए, आप ऐसा यहाँ पे कह सकते हो। अभी कल के दिन ये देखने वाली बात होगी कि बाजार को इनका परफॉर्मेंस कैसा लगता है करके। पर्सनली मुझे तो इतना परफॉर्मेंस कुछ खास देखने को यहाँ पे नहीं मिला है। सो आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो हेल्पफुल लगा होगा। ये क्रिकेट के एग्जांपल्स के चलते आपको इजीली समझ में अगर आ रहा होगा तो आप जस्ट चाहे तो कमेंट सेक्शन में फीडबैक के लिए यस बोल सकते हो, तो मुझे भी एक अंदाजा यहाँ पे लग जाता है कि इस प्रकार से मैं आपको सिखाने के लिए कंटिन्यू करूँ या ना करूँ। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।